असलाम वालेकुम नाइन्टेनाइनीज के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट आलिया साल 2021 की शुरुआत हो चुकी है 2020 गुज़र चुका है 2020 पुरी दुनिया के लिए एक बहुती मुश्किल तरीन साल था जिसमें पुरी दुनिया करोना की वज़े से सिमट कर रह गई दुनिया की अवाम में इतनी हलचल और इतनी प्रॉब्लम इतनी मुसीबत शायद पिछली कई सदियों में देखने में नहीं आई कि अवाम को इतने मुश्किल हालात और इतने मुश्किल वक्त से गुजरना पड़ा 2021 के शुरुवाद अवाम ने पुरी दुनिया में जोश्क खरोश के साथ मराया और उसी तरह शुरू किया जाता है साल के शुरुवाद में किसी को भी आईडिया नहीं होता कि आने वाला वक्त उनके लिए किस तरह गुजरेगा और किस तरह की खुशियां लाएगा और किस तरह की मुश्किलात का सामना उने करना पड़ेगा ठीक इससे तरह करोना का मसला इतना बड़ा मसला है पूरी दुन्या में इस वाद करोना की दूसरी लहर चल रही है और पहले मौते किसी हादसात के वज़ा से हुआ करती थी मौतों की इतनी गिंती नहीं हुआ करती थी इतना शुमार नहीं होता था लेकिन इन चन्द लमों में इन चन्द महीनों में इन चन्द अर्से के अंदर हमें इतनी मौते देखने को मिली है जिसका हम तसवर भी नहीं कर सकते थे इसे किसासा 2020 में पाकिस्तान ने बहुत सी एहम शख्सियात को भी खो दिया उसकी कई नंगई बहुत बड़ी वज़ा कुरोना भी मानी जाती है कहा जाता है कि कुरोना को हम आजमाईश समझें या अजाब समझें अगर आजमाईश समझें तो आजमाईश तो पाकिस्तानी अवाम एक सदी से गुजरती ही आ रही है और शायद उसे आदत भी हो चुकी है उस आजमाईश की वज़ा से लॉक्डाउन, स्मार्ट लॉक्डाउन इन सब का शायद इतना असर तो अवाम पर नहीं पड़ाओ क्योंके पाकिस्तान की अवाम सदियों से मुश्किलात का सामना करते करते इतनी जादा आदी हो चुकी है इतना सबर पैदा कर चुके है अपने अंदर कि वो ये भूल चुकी है कि अब कौन आएगा और कौन उनके मसले मसाईल को हल करेगा करोना जासी वबा से निवटने के लिए पाकिस्तान ने एक बहुत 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 थक कामियाब होता हुआ नजर आया और यहीं उमीद की जाती है कि 2021 में भी इन्शाला तलाहूल अजीज पाकिस्तान हर उस चैलिंज जिसका इसी तरीके से मकाबला करेगा लेकिन करोना एक ऐसी चीज है एक ऐसी वबा है जो एक दूसरे में मुन्तकिल होती है इसमें स्विफ हुकूमत को अपने हिकमते अमली अख्तियार करने की कोशिश नहीं करनी हमें भी अपने तौर पर इस कोशिश में अपना फरपूर तरी हिस्सा डालना है एसोपीस क्या है यह आप सब जानते हैं मैं भी जानती हूँ आपको मास के बगार जाना लजमी है आप अपने आप से प्यार करें और अपने इर्द गिर्द के लोगों से भी प्यार करें बात की जाए अगर हुकूमत की तो हुकूमत के हवाले से साल तो नया शुरू हो चुका है लेकिन मसले वही पुराने है वही बाद, वही PDRM, वही नरे वही नरे बाजिया, NRO वही सारी बातें जो अवाम एक अर्से से सुनती चली आ रही है केते हैं के जब आपने किसी के खिलाफ लडना होता है तो सारे के सारे खटा हो जाते हैं लेकिन यही यूनिटी पाकिस्तान के मफाद में पाकिस्तान की तरक्ति के किड़ार में कहीं भी अदा होती हुई किसी भी पार्टी की तरफ से नजर नहीं आती पाकिस्तान में बहुत से डिफरेंट जमाते हुकूमत करती हुई नजर आती है इतने सालों से लेकिन इस बार मौका दिया गया पी-म इमरान खान सहाब को कि हो सकता है कि वो आवान के लिए कुछ मुश्किलात कम कर सकें लेकिन सूरा के हल कुछ इस तरह से सामने आ रही है उनके बहुत सरे इंटर्वियूस है जुन में उनको बखुबी देखा जा सकता है कि वो जी कहते हैं कि मेरे पास कोई बटन नहीं कि मैं फॉरन से दबा दू और मसले मसाइल हल हो जाए पाकिस्तान के लावा अगर दूसरे मुमालिक में या किसी तरक्वी याफ्ता मुमालिक की बात की जाए तो वहाँ नए टीम नए एक्तदार में आने वाले लोगों को एक दो महीने पहले पूरी डिटेल दी जाती है पूरी इंफॉमेशन दी जाती है पिछली हुकूमत की क्या इस्ट्राइडिजी थी उनके क्या मौाहिदे थे कहां से कर्ज लिया किसको कर्ज दिया कौन से तरक्वी काम इनकी हुकूमत में हो रहे हैं सिर्फ और सुरिफ अपने मफाद में काम करते हुए नजर आते हैं ठीक इसी तरह पीम इमरान खान को धाई साल का अर्सा तो सिर्फ ये समझते हुए लग गया कि पाकिस्तान में किस हब तक मसले मसाईल है यहां अगर ये मिसाल देती चलू कि जब तक आप समंदर में कूते नहीं हैं आपको अंदाजा नहीं होता कि समंदर की गहराई कितनी है ठीक इसी तरह ड़ाई साल के अर्से में महंगाई अरूच से अरूच पर जा चुकी अवाम के मसले मसाईल वहीं के वहीं है जूंके त पाकिस्तान में इस वक्त जिन लोगों के पास नौकरियां थी वो भी अपनी नौकरियों से हाथ धो बैटे हैं पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे नौजवान जिन के पास पहले ही नौकरिया नहीं थी जो पहले ही हालात का शिकार थे वो एक आम आवाम जो अपने घर में रह बच्चा जो अब तक पैदा भी नहीं हुआ वो भी पाकिस्तान के कर्जे का मकरूज है पिछली हुकूमतों ने पाकिस्तान को इतना कर्जे में डुबा दिया या जितनी भी रुकूमतें आई उन्हों ने सिर्फ और सिर्फ कश्कोल लेकर दूसरे ममालिक के सामने भीग ही माली है इस कश्कोल की वज़ा से पाकिस्तान इस कदर कर्जे में जा चुका है कि उन कर्जों को चुकाने के लिए हर चीज सिर्फ महंगाई की सता की तरीन बुलंदियों पर जा चुकी है और उस महंगाई का असर सबसे जादा अगर किसी पर होता है तो वह एक आम इंसान पर होता है जो आकर सिर्फ ये समझे कि अब जिसने शायद कोई ऐसी स्ट्राटीजी बनाई हो कि अब तक जो साल गुजर चुका जो बहुत गुजर चुका उसमें पाकिस्तानी अवाम को तो शायद कोई रिलीव ना मिला हो कि जिसकी वज़ा से हमें मजीद चीजों को बढ़ाना पड़ता है हम मुझबूर हैं तो ये मुझबूरी किसकी है कौन से ऐसी स्ट्राटीजीज हैं क्यूं लोग इस बात को नहीं समझ पाते कि आप आते तो है क्युकि हर चीज़ को करने के लिए आपको अपनी जात से निकल कर से के लेकिन बजाए इसक시 पर कोई रिलीव दिया जाया अवां का यह ख मारकर बैट जाते हैं और अपनी तुझोलियों के बरते हैं कि मुल्क का खाली ओते हैं जब दुसरी हो कुम्ट आती है तुस्मुनिव एक दुसरे पर औरकर कोई काम नहीं नजर आता बात की जाए मनी लॉंडरिंग की तो मनी लॉंडरिंग का खेल तो बड़ा पुराना है कभी किसी की बारी फिर उसकी बारी आज मेरे हाथ मेरे हाथ में एक्तदार है तो मैं मनी लॉंडरिंग करूँ फिर उसके बार दूसरे की बारी फिर वो छोड़ता है त कि क्योंआ पाकिस्तान में अब तक बलदियाती उलेक्षन हो ही नहीं सके पाकिस्तान में का जो सिस्टम है वो इसक ख़धर नाकिस है करांची इतना बड़ा शहर इतने बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटी कि उसको पूछने वाला कोई नहीं है इतने बड़े शहर को चलाने का खौब हर कोई देखता है इतने बड़े शहर को शहर का एकदार लेने का खौब तो हर कोई देखता है लेकिन अब तक बल्दियाती इलेक्शन ना होने की वज़ा से गटर वैसी बे रहे हैं, गंदे पानी वैसी घरों में आ रहे हैं, बेचली वैसी मनकता है, गैस वैसी मनकता है, जिन्दगी बजाए इसके कुछ बहतर होती, मजीद अजीरन हो चुकी है इसी किसा साथ इन सारे मसले मसाइल को तो हम आप से डिसकस करते रहेंगे, लेकिन दुआ के जाती है कि 2020 में जितनी मुश्किलात पूरी दुन्या में लोगों ने देखी, पाकिस्तानी अवाम ने जितनी मुश्किलात देखी, और कुरोना की वज़ा से जिसक अदर जिन्दग को असान करें, इन्शाला ताला हुल अजिस आपसे होगी, फिर दुबरा मुलकात अब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त अला निगे बान